Hi friends, welcome back to the channel. आज की वीडियो में शेयर कर रही हूँ मैं आपके साथ मेरा full night routine, dinner recipes, my masala preparations and meal planning अगले दिन के लिए। अगर इस टाइप की वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं और फ्यूचर में भी देखनी है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके जाना एंड ज़रूर अपना कमेंट छोड़ना। सबसे पहले कर लेते हैं dinner की प्रिपरेशंस। तो आज मैंने सोचा हुआ था कि मुझे मेथी यूज़ करनी है क्योंकि ये थोड़ी सी पुरानी हो रही थी, तो आज मेथी को मैं रोटियों में डालूंगी और साथ में बनाएंगे हम कद्दू की सब्ज़ी। आ, तो यहाँ पे मेथी में थोड़ा सा ये काम रहता है, इसको अलग-अलग इसकी लीव्स को चुगना, और मेथी में ना काफ़ी ज़्यादा मिट्टी भी होती है तो इसे साफ़ करना भी अपने में एक चैलेंज होता है। तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ, थोड़े ल्यूकवार्म वाटर में नमक और विनेगर या फिर लेमन जूस डाल के अराउंड ट्वेंटी मिनट्स के लिए मैं इसको सोख करके रख दूँगी। जितने हमारी मेथी सोख होगी पानी में, उतनी देर में हम थोड़े से और अपने किचन के काम निपटा लेते हैं। तो मुझे मसाले बनाने थे। जनरली मंथ में एक बार मुझे ये मसाले प्रिपरेशन करनी होती है। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगी गरम मसाला। ये ना मैं लेके आती हूँ होल गरम मसाला मार्केट से, इसमें सब कुछ पहले ही मिला हुआ होता है और ये मुझे बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है। तो सबसे पहले जो बे लीफ होती हैं उन्हें मैं अलग से रोस्ट कर लेती हूँ, अदरवाइज़ सारा अगर आप एक साथ करोगे तो बे लीफ बीच में आती हैं। बे लीफ रोस्ट करके जो रेस्ट ऑफ द हमारा गरम मसाला, होल गरम मसाला है, उसे मैं धीमी आंच पे रोस्ट कर लूँगी। आ, इसको बहुत ही धीमे धीमे रोस्ट करना है, नहीं तो जले जलने का फ्लेवर आ जाएगा। और वंस ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा तो हम इसे कूल डाउन करने लगेंगे। आ, सारे मसालों को हम अच्छे से कूल करने के बाद ही पीसेंगे। तो सेकंड जो हमारे घर में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है स्पेशली रायता वगैरह में, वो होता है क्यूमिन पाउडर। तो यहाँ पे मैंने क्यूमिन्स को रोस्ट कर लिया है। एंड लास्टली हमारा यूज़ होता है सबसे ज़्यादा कोरिएंडर पाउडर। तो ये जो तीन मसाले हैं, गरम मसाला, क्यूमिन पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, यही सबसे ज़्यादा मसाले रेगुलर बेसिस पे यूज़ होते हैं। तो ये तीनों मैं घर पे बना लेती हूँ और इनसे जो फ्लेवर और जो अरोमा आता है ना, वो मार्केट वाले मसालों से बिल्कुल नहीं आ सकता। और अगर आप ये फ्रेश घर में बना के यूज़ करोगे ना, आप देखना जो आपकी लेवल है कुकिंग का वो बहुत ज़्यादा ही अप चला जाएगा। इनके अलावा जो मसाले होते हैं जैसे कि सांभर मसाला, पाव भाजी मसाला, वो जनरली मैं रेडीमेड ले लेती हूँ क्योंकि उतना टाइम नहीं होता है कि सारे आप आ, मसाले प्रिपरेशन करके रखो। यहाँ पे मसालों के साथ मैंने घी भी बनने के लिए रख दिया है, तो अनसॉल्टेड बटर से मैं घी बना लेती हूँ, तो वो भी अभी मेरा काम हो जाएगा। तो वापस आ जाते हैं अपनी मेथी पे। तो टाइम हो गया है, मेथी अच्छे से सोख भी हो गई है।
ऊपर ऊपर से मैंने अब सारी मेथी को अलग से निकाल लिया है और अगर आप इस पानी को देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा जो डर्ट है वो इस पानी के बॉटम में सेटल डाउन हो गई है।
जैसे यहाँ पे मैंने मेथी को भिगो के रखा है थोड़ी देर, ऐसे ही मैं ट्राई करती हूँ कि जो भी हम लोग वेजिटेबल्स लेके आएँ उन्हें एटलीस्ट दो घंटा हम पहले सोक कर दें। आ, थोड़े से गरम से, आ, गरम भी नहीं, थोड़े से निवाए पानी में, ल्यूकवार्म वाटर में, और उसमें थोड़ा सा सॉल्ट और विनेगर अगर आप ऐड करके रखेंगे ना तो उसके जो सरफेस वाले पेस्टिसाइड्स होते हैं और जो डर्ट वगैरह होता है वो काफ़ी हद तक निकल जाता है। ऐसे जो बच्चों के लिए फ्रूट्स वगैरह आप लेके आए, जो आप ऑर्गेनिक, अगर ऑर्गेनिक नहीं है तो उनको ओवरनाइट आप सोक करके, जैसे एप्पल्स वगैरह सुबह अगर बच्चों को देंगे तो उससे भी काफ़ी हद तक एटलीस्ट बाहरी जो लेयर होती है पेस्टिसाइड्स की वो काफ़ी निकल जाती है। तो ये तो एक टेक्निक है जो मैं ज़रूर यूज़ करती हूँ।
तो वापस आ जाते हैं अपने मसालों पे और ये अब अच्छे से कूल हो गए हैं तो इनको एक एक करके मैं mixi में पीस लूँगी। जब आप इन्हें पीसना तो थोड़ा सा सॉल्ट डाल देना इनमें, उससे क्या होगा कि सॉल्ट जो है ना वो अगर थोड़ा भी मॉइस्चर होगा इनमें उसे एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि हम कोई ऊपर से प्रिजर्वेटिव्स नहीं डाल रहे हैं तो वो थोड़ा सा एज अ प्रिजर्वेटिव काम करेगा। और ये वन टू टू मंथ्स तो ये बिल्कुल आराम से चलते हैं, इनकी महक भी ख़राब नहीं होती है। यहाँ पे मेथी को मैंने फ्रेश वाटर से फिर से थोड़ा सा रिंस कर लिया है और अब बस इसको अच्छे से मैं चॉप कर दूँगी और इसकी अब हम बनाएंगे रोटियाँ। तो उसके लिए मैंने लिया है होल व्हीट आटा, जिसमें मैंने डाला है थोड़ा सा घी और थोड़ा सा उसमें मैंने डाला है दही। अच्छा, जो दही की खटास है ना, ये ये जो मेथी वाली रोटियाँ होती है उसमें बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आप इसमें थोड़ा सा दही डाल के देखना, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही एक अलग से स्वाद की ये रोटियाँ बनती हैं। यहाँ पे मैं बना रही हूँ कद्दू की सब्ज़ी, जो मैं बनाती हूँ मस्टर्ड ऑयल में, उसमें सबसे अच्छा इसका टेस्ट आता है। और काफ़ी मेरे सब्सक्राइबर्स पूछते थे कि आप मस्टर्ड ऑयल को स्मोक नहीं करते हो क्या, तो मैं 24 मिंत्रा का जब यूज़ करती हूँ उसमें स्मोक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आज मेरे पास पतंजलि का था तो इसलिए मैंने उसे स्मोक आउट किया है, अदरवाइज़ बहुत ही तेज़ तेल होता है उन उसका। और इसमें तड़के में मैंने डाला है थोड़ी मेथी, जीरा, सरसों और कलौंजी। आप ये वाला तड़का डाल के देखना, कद्दू की सब्ज़ी में बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। आ, फिर मैंने डाला है थोड़ा सा जिंजर और थोड़ी सी हींग। आ, फिर डालेंगे हम प्याज और जो भी हमने अभी बेसिक फ्रेश फ्रेश मसाले बनाए हैं, कोरिएंडर, क्यूमिन, और फिर ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा टमाटर। एंड फ्रेंड्स, ये वाली जो सब्ज़ी बनती है ना, ये बिल्कुल खट्टी मीठी तीखी बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। इनफैक्ट हमारे घर में आ, नील एंड मेरे हस्बैंड राजमा छोले से ज़्यादा ये सब्ज़ी पसंद करते हैं। ज़रूर बना के आप इस स्टाइल से ट्राई करना। अब डाला है इसका मेन इंग्रेडिएंट जो है जैगरी पाउडर, उसी से इसमें मिठास आएगी। और फिर फाइनली मैंने डाला है पम्पकिन। इसमें पानी डालने की आपको ज़रूरत नहीं है, पम्पकिन खुद ही पानी छोड़ देता है, पर अगर आपकी सब्ज़ी नीचे लगने लगे तो हल्का सा पानी ज़रूर आप ऐड कर देना। एंड फिर आप टेस्ट करके देखना, अगर ये एनफ खट्टा है तो अमचूर डालने की ज़रूरत नहीं है, और अगर खटास कम है तो थोड़ा अमचूर, ऊपर से गरम मसाला और कोरिएंडर लीफ। और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी एकदम देसी होममेड स्टाइल कद्दू की सब्ज़ी बनती है। तो आज dinner में हमारी मेथी की रोटियाँ और कद्दू की सब्ज़ी, साथ में मैंने थोड़ा सा जैगरी हनी सॉरी जैगरी और घी लिया था, साथ में अचार और बूंदी रायता।
dinner का सारा काम हो गया है तो अब होगा meal prep. तो नील को मैंने dinner करने के लिए बिठा दिया है। Dinner जल्दी करा देती हूँ मैं उसको, क्योंकि दो घंटे बाद मैं उसे दूध भी देती हूँ सोने से पहले, और नाइन ओ क्लॉक हम उसका लिमिट रखते हैं सोने का। तो अभी मैं कल के लिए थोड़ा थोड़ा meal planning करूँगी, तो आपको शो करती हूँ कि क्या क्या जनरली मैं थोड़ा बहुत meal planning कर लेती हूँ एक दिन पहले।
मेन meal planning में रहता है एक तो ड्राई फ्रूट्स भिगोना, तो मैं रोज़ वॉलनट्स और आलमंड्स भिगो के सोती हूँ। और सेकंड रहता है थोड़ा देखना कि सुबह ब्रेकफास्ट में क्या बनेगा। तो कल मेरा प्लान है मेदू वड़ा बनाने का, तो उसके लिए उड़द दाल मैंने एक टेबलस्पून राइस, थोड़े से मेथी सीड्स, इसको मुझे भिगो के रखना है ताकि सुबह मेरा जल्दी से वड़ा बन के रेडी हो जाए। तो मैंने वो भिगो दिया है। और इसके साथ कोई चटनी भी बननी थी, तो मैंने देखा कि मेरे पास पीनट्स पड़े हुए हैं, तो मैंने वो भी बाहर निकाल के रख दिए हैं। ऐसे अगर आप एक बार प्लान कर लोगे ना, तो कई बार ऐसे होता है सुबह आप उठते हो और कोई इंग्रेडिएंट मिसिंग होता है, आ, वो आपके साथ नहीं होगा। तो ये नेक्स्ट डे ब्रेकफास्ट था, आ, इसकी क्लिप्स मैं आने वाली वीडियोस में आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। उसके अलावा मेरे को दही बनाना था, तो उसके लिए दूध बॉईल करने पे रख दिया है। अच्छा, जितने मेरा ये रसोई का काम निपट रहा है उतने मैं नील को बोल देती हूँ सोने से पहले अपने सारे टॉयज़ को अपनी जगह पे रखना। इससे बच्चों में एक हैबिट इंस्टिल होती है क्लीनलीनेस की और ख़ुद से एक ज़िम्मेदारी लेने की, अपना सामान को क्लीन करने का। और दूसरा, रात को ना ये जो छोटी छोटी कार्स और ट्रक्स होते हैं थोड़ा सा हैज़ार्ड भी हो जाते हैं फिसलने के लिए। तो every night before sleeping Neel अपने सारे टॉयज़ को अपनी जगह पे रख देता है।
High five, good job. नील, आपको पता है हमारे इतने सारे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स हैं जो हमें मैसेज करते हैं कि नील को वीडियो में ज़रूर लेके आना, क्योंकि नील के इतने सारे ब्रदर सिस्टर्स हैं जो नील को देख के बहुत हैप्पी होते हैं। आप उन्हें क्या बोलोगे?
You all, I love you all.
Everybody Loves you too, Neil.
Thank you.
अब लास्ट काम है किचन की सफाई एंड सारी डिशेस करना। तो यहाँ पे मैं मोटा मोटा डिशेस को निकाल के रख देती हूँ, बाकी डिश वॉशर में से निकालना लगाना वो मैं अपने हस्बैंड को बोल देती हूँ, क्योंकि अब मेरा ऑलमोस्ट थर्ड ट्राइमेस्टर शुरू होने वाला है और थोड़ा सा मुझे वो मैं अवॉइड कर रही हूँ ज़्यादा झुकना। आ, और नील को मैंने शावर दे दिया है और इसको स्लीप टाइम के लिए रेडी कर दिया है। हालांकि आजकल मैं इसे स्कूल नहीं भेज रही हूँ क्योंकि बहुत कोविड केसेस यहाँ बढ़ गए हैं, पर जनरली स्कूल टाइम पे ये रात को ही शावर लेता था, तो वही हैबिट हम कंटिन्यू करके रख रहे हैं।
Ready to sleepy sleepy?
Mm.
Are you sleepy sleepy?
Thank you.
Okay, everybody को गुड नाइट बोल दो सबको, इधर देख के, इधर देख के ऐसे, hello, good night,
Good night. Hello, good night.
sweet dreams.
सोने से पहले मैं नील का फेस थोड़ा एक्स्ट्रा मॉइस्चराइज़ कर देती हूँ, क्योंकि पूरी रात हीटर चलता है और उससे काफ़ी ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है फेस पे बच्चों के। तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा एक क्रीम मैं नील को लगा देती हूँ सोने से पहले, तो स्किन अच्छी रहती है बच्चों की सर्दियों में भी। और रात को एक ग्लास दूध देती हूँ मैं नील को, जिसमें मैं डालती हूँ ड्राई फ्रूट का पाउडर। तो ये मैं कैसे बनाती हूँ वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैंने मुट्ठी भर के इसमें ड्राई फ्रूट्स लिए हैं और लिया है मैंने खसखस और लिए हैं मुनक्के। मुनक्के के ना बीज निकाल दिए हैं, अदरवाइज़ वो थोड़े अच्छे नहीं लगते। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिए थे आलमंड्स, वॉलनट्स और पिस्ताचू। अब इन सबको मैं भिगो के रख दूंगी ओवरनाइट। जब हम ड्राई फ्रूट्स को भिगो के खाते हैं ना, तो उसकी न्यूट्रिशनल जो वैल्यू है वो बहुत बढ़ जाती है और बॉडी भी काफ़ी उसे बेटर एब्जॉर्ब कर पाती है। तो ये अगले दिन की क्लिप है, तो ओवरनाइट मैंने इनको सोक करके रखा है। फिर मैंने नेक्स्ट मॉर्निंग में इनको ड्रेन कर लिया है जो एक्स्ट्रा पानी था, और इसको मैं अच्छे से पीस लूँगी थोड़ा सा पानी डाल के, तो ये ना एक पेस्ट बन जाएगा। और इसको मैं इतना अच्छे से पीसूँगी कि बिल्कुल हमारा स्मूथ एक पेस्ट बन जाए। अब ये जो पेस्ट है इसको आप फ्रिज में थ्री टू फोर डेज़ तो मिनिमम आप स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी बच्चे को दूध देना हो तो इस गर्म दूध में बस एक टेबलस्पून आप ये ऐड कर दीजिए। मुनक्के हैं तो इसमें ऑलरेडी मिठास होती है। एंड फ्रेंड्स, I know अगर आप फर्स्ट टाइम देंगे तो मे बी आपके किड्स इसको लाइक ना करें, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ना जो भी आपके बच्चे बॉर्नवीटा या चॉकलेट पाउडर जो भी लेते हैं उसके साथ थोड़ा सा शुरू में डालो ये, और फिर धीरे धीरे करके इसकी क्वांटिटी बढ़ाते रहो। एंड दूध देने के बाद फाइनली नील सो गया है और अब मैं रिमेनिंग अपने काम कर लूँगी जो बचे हुए हैं। तो एक दही जमाना था तो मैंने दही में खट्टा लगा दिया है। फिर इसको एक अपने स्वेटर में लपेट के और अब माइक्रोवेव में रख दिया क्योंकि काफ़ी ठंडा होता है, अदरवाइज़ हमारी दही जमती नहीं है यहाँ पे। एंड फाइनली मैंने अपना भी मिल्क बना लिया है। तो ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी दिखाया था। केसर, थोड़े से सोक्ड आलमंड्स और इलायची पाउडर डाल के। एंड बस इसके साथ होती है इस दिन की एंड एंड इस ब्लॉग का end. I will see you next time, bye.